बहुत समय पहले की बात है, किसी गाउं में एक समराट था, उस समराट के पास सब कुछ था, बेशुमार दौलत थी, अच्छी प्रजा थी, जो उसका खयाल रखती थी, उसके आदेशों का पालन किया करती थी, और वह भी अपनी प्रजा का खूब ध्यान रखा करता था, उन वह जब भी किसी भी चीज को करने का प्रयास करता, तो उसका ध्यान कहीं भटक जाता, इस चीज को लेकर वह बहुत शिंतित रहता था, कई बार वह अपने बगल के राज्य के राजाओं से भी मिला था, और सभी ने उसे, जिस कारण समराट ने बीच रास्ते में आराम किय वहाँ पर उपस्थित हर कोई उस व्यक्ति के बारे में जानता था, जब समराट ने उनसे उस व्यक्ति के बारे में पूछा, तो वे लोग उस असाधारन व्यक्ति की खूब तारीफ कर रहे थे, तब ही समराट ने सोचा कि लगता है ये व्यक्ति बहुत बुद्धिमान है बहुत घ्यानी होगा और प्रभावशाली व्यक्ति होगा अन्यथा हर कोई उसकी इतनी तारीफ नहीं करता जरूर ही उस व्यक्ति में ऐसी कोई बात अवश्य है जिसके कारण हर कोई उन्हें जानता है और उनकी तारीफ कर रहा है उस व्यक्ति की तारीफ सुनकर समराट के मन में उस व्यक्ति से मिलने की उत्सुकता और अधिक हो गई अब वह समराट जल्द से जल्द उस व्यक्ति से मिलना चाहता था जिसके कारण वह आगे का सफर तै करना शुरू कर देता है जैसे तैसे वह समराट उस व्यक्ति के आश्रम पहुंचा पर आश्रम में उसे कोई नजर नहीं आया आश्रम के पीछे एक छोटा सा बगीचा था जब समराट वहां पहुंचा तो उसने देखा कि एक माली बगीचे में काम कर रहा था उसका पूरा शरीर मिट्टी से लटपट पैरों में कोई चपल नहीं थी इसको देखकर समराट ने माली से कहा सुनिये महोदे इस आश्रम के मालिक कहा है मैं उनसे मिलने आया इस पर वह माली जवाब देते हुए कहता है श्रीमान आप अंदर बैठिये मैं उन्हें बुलाता हूँ वह जल्द ही आपसे मिलेंगे महराज मैंने सुना है कि आप जैसा व्यक्ति इस पूरे राज्य में नहीं है मैंने आपकी तारीफ सुनी है मैंने आपके बारे में कई सारी अच्छी बातें सुनी है मैंने यह भी सुना है कि आपके पास जो भी अपनी समस्या लेकर आता है उसकी समस्य का समाधान आप अवश्य करते हैं इसी कारण वश मैं आज आपसे यहां पर मिलने आया हूँ और मैं आपसे उपदेश सुनना चाहता हूँ लेकिन मेरे मन में एक शंका है इस पर बहुत भिक्षू समराट से कहते हैं कैसी शंका इस पर समराट कहता है मैंने बहुत से विद्वानों को देखा है बहुत से ज्ञानियों को देखा है वे जब भी चलते हैं तो उनके पास तरह तरह की ज्ञान की किताबें होती हैं उनके पास ऐसा कोई ना कोई संकेत जरूर नजर आता है, जिससे यह पता चल सकता है कि वे लोग ज्यानी हैं, लेकिन आपके पास तो ना कोई घ्यान की किताबें हैं और ना ही कोई ऐसी कला के संकेत आप में नजर आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आप बहुत शांत गया है मैं अपना ज्ञान जीवन की सरल और साधारन वस्तूओं से ही लेता हूं पर महराज आप यहां किस समस्या को लेकर परेशान है कृपया आप मुझे आपके यहां आने का कारण समझाएं इस पर समराठ कहते हैं गुरुवर लेकिन आज आपको देर हो चुकी है आप मु लौट गए और वह समराठ भी वापस अपने महल लौट गया लेकिन समराठ को रात भर नींद नहीं आए वह बस यही सोच में लगा था कि आखिर बौध भिक्षू मुझे क्या बताने वाले हैं वह तो मुझे एक साधारन से माली नजर आ रहे हैं लेकिन जिस तरह से उनका मन शांत था जिस तरह से वह शांत नजर आ रहे थे ये बहुत बत आश्चर करने वाली बात है रात भर समराठ इनी खयालों में खोया रहा अगले दिन सुबह सूरज निकलने से ठीक पहले समराठ उस आश्रम पर वापस पहुँचा वहां पर बौध भिक्षू पहले से ही पहुचा उन बौध भिक्षू ने एक पानी का छोटा सा जग उस समराठ के हाथ में थमा हुए कहते हैं इसे लीजिए और पौधों पर धीरे-धीरे पानी डालिए और ऐसा करते-करते यह आपके सामने पूरे 15 पौधे हैं इन सभी पर आपको इसी प्रकार पानी डालते च समराठ पहली बार ऐसा कोई काम करने जा रहा था उस पानी के जग से पहले पौधे पर बहुत ही ध्यान-पूर्वक पानी दिया और पिर दूसरे पौधे की ओर आगे गया। दूसरे पौधे पर भी उसने ध्यान पूर्वक पानी दिया, फिर उसने तीसरे पौधे पर पानी देना शुरू किया ही था, कि उसके मन में तरह-तरह के विचार उत्पन्न होने लगे। दूसरे पौधे को उसने फिर से ध्यान पूर्वक पानी दिया, जैसे ही वह तीसरे पौधे पर पर पौँचा, उसके मन में फिर से कई तरह के विचार उत्पन्न होने, अब की बार ये सोच रहा था, पता नहीं, मेरे बिना मेरे सामराज्य में क्या हो रहा होगा, और अब की समराट को बहुत क्रोध आने लगा। उसने सोचा कि आखिर में यह छोटा सा कार्य क्यों नहीं कर पा रहा हूं। समराट पहली बार ऐसा कोई काम करने जा रहा था उस पानी के जग से पहले पौधे पर बहुत ही ध्यान पूर्वक पानी दिया और फिर दूसरे पौधे की ओर आगे गया। में बहुत ही ध्यान पानी दे चुका था लेकिन अब की बार जैसे ही उसने छठे पौधे पर पानी देना शुरू किया उस पानी को देखकर सम्राट के मन में नदी के विचार उत्पन्न होने लगे और सम्राट अब बहुत परेशान हो चुका था जितनी बार वह पौधों को जानता था कि वह भिक्षु उसकी परीक्षा ले रहे हैं वह बहुत बुद्धिमान था वह तुरंथ ही फिर से पहले पौधे के पास पहुंचा उसने अब की बार बहुत ध्यान पूर्वक पहले पौधे को पानी दिया दूसरे पौधे को भी ध्यान पूर्वक पानी दिय ऐसे करते करते अब की बार समराट करीबन पांच पौधों में बहुत ही ध्यान पानी दे चुका था लेकिन अब की बार जैसे ही उसने छठे पौधे पर पानी देना शुरू किया उस पानी को देखकर समराट के मन में नदी के विचार उत्पन्न होने लगे और समराट अब ब समराट जितनी बार भी कोशिश करता है, हर बार वह असफल हो जाता, उसका मन उतना ही ज्यादा व्याकुल होता जाता है, हमेशा खुद को किसी ना किसी विचार में उलजा हुआ पाता, ऐसे ही करते करते सुबह से शाम का वक्त हो चुका था, लेकिन अब तक वह समराट पूर में उलजा हुआ है, इस कारण उस उसने उन बौध भिक्षु के सभी नियमों का पालन करना जरूरी समझा, समराट जितनी बार भी कोशिश करता है, हर बार वह असफल हो जाता, उसका मन उतना ही ज्यादा व्याकुल होता जाता है, हमेशा खुद को किसी ना किसी विचार मे उलजा हुआ पाता, ऐसे ही करते करते सुबह से शाम का वक्त हो चुका था, लेकिन अब तक वह समराट पूरे पंद्रा पौधों में पानी नहीं दे पाया था, जब बौध भिक्षु लोट कर शाम को वापस आश्रम लोटे, तो उन्होंने देखा कि वह समराट ठक हार कर बैठा हुआ है और तरह तरह की बातों में उलजा हुआ है, इस कारण उस उसने उन बौध भिक्षु के सभी नियमों का पालन करना जरूरी समझा, समराट जितनी बार भी कोशिश करता है, हर बार वह असफल हो जाता, उसका मन उतना ही ज्यादा व्याकुल होता जाता है, हम उनने अपने कार्य को पूरे मन और लगन के साथ करने का पूरा प्रयास किया, इसलिए जो बात मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं, उसे बहुत ही ध्यान पूर्वक सुनना और समझने का प्रयास करना, जब हमारा मन विचारों से खाली हो जाता है, तब उसमें मन का असली स पर रूप नजर आता है, तब साधारण से साधारण सा काम भी हमें घ्यान और शांती देता है, इस पर सम समराट उन बौध भिक्षू से कहता है, हे महाराज, पर यह कैसे संभव है, मैं तो जब भी कोई कार्य करता हूँ, तब ही बौध भिक्षू समराट के पास पहुँचे और कहने लगे, हे समराट, मैं तुम्हारी इमानदारी से बहुत खुश हूँ, तुमने अपने कार्य को पूरे मन और लगन के साथ करने का पू करना, जब हमारा मन विचारों से खाली हो जाता है, तब उसमें मन का असली स्वरूप नजर आता है, तब साधारन से साधारन सा काम भी हमें ज्ञान और शांती देता है, इस पर सम समराट उन बौध भिक्षू से कहता है, हे महाराज, पर यह कैसे संभव है, मैं तो जब भी कोई कार्य तो मन में कई तरह के विचार उत्पन होते हैं, और मैं उन विचारों में फंस कर रह जाता हूँ, और वहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता मुझे नजर नहीं आता, तब ही बौध भिक्षू मुस्कुराने लगे और समराट से कहते हैं, तो मैंने तुम्हारे कंधों पर एक बोज रख दिया हूँ, और यही कारण है कि तुम अपने आपको इस पल में रोक नहीं पाए, जब हमारे सामने रखा हुआ कार्य बोज लगता है, तो मन में कई तरह के विचार उत्पन होते हैं, और मैं उन विचारों में फंस कर रह ज आता हूँ, और वहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता मुझे नजर नहीं आता, तब ही बौध भिख्शु मुस्कुराने लगे और समराट से कहते हैं, हे समराट, तुम पौधों में पानी नहीं डाल रहे थे, तुम तो जल्दी जल्दी अपने इस कार्य को बस खत्म करना चाहते थे, तुम्हारे मन में तो यह विचार उत्पन हो रहा था, कि तुम जल्दी से जल्दी इन पंद्रा पौधों में पानी दे दो, और उसके इसके महत्व को महत्व दे पाते और केवल पॉधों और पानी पर ध्यान देते तो तुम्हें कोई भी विचार परेशान नहीं कर पाते इस पर समराट कहता है हे महाराज, मुझे आपकी यह बात समझ में आ रही है कि मैं जल्दी जल्दी इस कार्य को खत्म करके आप से मिलना चाहता था जिस कारण मेरा मन इस कार्य में पूरी तरह से नहीं लग सका तो हम उसे बस जैसे तैसे खत्म करना चाहते हैं और उस काम को करते हैं लेकिन यह एक पल है जो हम जी रहे हैं, उस पल में रहना बहुत कठिन है, क्या मुझे इसके लिए कोई तपस्या या तप करना होगा। इस पर बौध भिक्षू एक बार फिर मुस्कुराने लगे और समराट से कहते हैं, जिस शांत मन की तलाश तुम कर रहे हो, वह शांत मन तो पहले से ही मौझूद है, वह तो पहले से ही तुम्हारे भीतर है, इसके लिए तुम्हें कहीं भी जाने की कोई आवश्यक्ता नहीं ह और नहीं तुम्हें कहीं शांत जगह जाने की आवश्यक्ता है, इसके लिए कुछ जरूरी है तो वह है, अपनी सांसों पर ध्यान देना, इसलिए अपनी सांसों पर ध्यान देना, सीखो, हम किस तरह से सांसे ले रहे हैं और किस तरह से त्याग रहे हैं, इस बात को देखन और समझने का प्रयास करें लेकिन यह एक पल है जो हम जी रहे हैं उस पल में रहना बहुत कठिन है क्या मुझे इसके लिए कोई तपस्या या तप करना होगा इस पर बौध भिक्षू एक बार फिर मुस्कुराने लगे और सम्राठ से कहते हैं जिस शांत मन की तलाश तुम कर रहे हो वह शांत मन तो पहले से ही मौजूद है वह तो पहले से ही तुम्हारे भीतर है इसके लिए तुम्हें कहीं भी जाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है और नहीं तुम्हें कहीं शांत जगह जाने की आवश्यक्ता है इसके लिए कुछ जरूरी है तो वह है अपनी सांस के साथ ही बना हुआ है उसके बाद तुम चाहो तो कोई भी कार्य करते वक्त भी अपनी सांसों पर ध्यान दे सकते हो जब तुम कहीं चल रहे हो कोई ऐसा कार्य कर रहे हो तो तुम्हें अपनी सांसों पर ध्यान देना चाहिए या कोई भी ऐसी क्रिया जो तुम्हें वर्तमा तुम्हारा शांत मन तो तुम्हारी सांसों के साथ ही बना हुआ है। उसके बाद तुम चाहो, तो कोई भी कार्य करते वक्त भी अपनी सांसों पर ध्यान दे सकते हो। जब तुम कहीं चल रहे हो, कोई ऐसा कार्य कर रहे हो, तो तुम्हें अपनी सांसों पर ध्यान देना चाहिए, या कोई भी ऐसी क्रिया जो तुम्हें वर्तमान से बांधे रखें, इसका एक और तरीका है, दो-चार मिनट अपने आस-पास की प्रकृती पर गौर करो, देखो कि क्या चल रहा है, तब तुम्हें यह समझ में आ जाएगा, कि तुम्हारा शांत मन तो तुम्हारी सांसों के साथ ही बना हुआ है, उसके बाद तुम चाहो, तो कोई भी कार्य करते वक्त भी अपनी सांसों पर ध्यान दे सकते हो, जब तुम कहीं चल रहे हो, कोई ऐसा कार कर रहे हो तो तुम्हें अपनी सांसों पर ध्यान देना चाहिए या कोई भी ऐसी क्रिया जो तुम्हें वर्तमान से बांधे रखें इसका एक और तरीका है दो चार मिनट अपने आसपास की प्रकृती पर गौर करो देखो कि क्या चल रहा है तब तुम्हें यह समझ में आ जा करते हो जब तुम कहीं चल रहे हो कोई ऐसा कार्य कर रहे हो तो तुम्हें अपनी सांसों पर ध्यान देना चाहिए या कोई भी ऐसी क्रिया जो तुम्हें वर्तमान से बांधे रखें इसका एक और तरीका है दो चार मिनट अपने आसपास की प्रकृती पर गौर करो तुम् तुम्हारा मन एकाग्र होगा और जब तुम्हारा मन एकाग्र होगा तो तुम चाहे कोई भी कार्य क्यों ना करो फिर चाहे वह छोटा हो या बड़ा तुम्हारा मन उसमें पूरी तरह से विलीन हो जाएगा और वह कार्य ही तुम्हें शांति और ज्यान भी प्रदान ऐसे समय पर हमारे मन में किसी प्रकार के कोई विचार उत्पन्न नहीं हो पाते और जब हम ऐसा करते हैं तुम्हारे आसपास इससे तुम वर्तमान में आ जाओगे फिर तुम अब कार्य को जल्दी जल्दी बस यूँ ही खत्म नहीं करके उसे पूरे मन से करने का प्रयास करो जिससे तुम्हारा मन एकाग्र होगा और जब तुम्हारा मन एकाग्र होगा, तो तुम चाहे कोई भी कार्य क्यों ना करो, फिर चाहे वह छोटा हो या बड़ा तुम्हारा मन उसमें पूरी तरह से विलीन हो जाएगा, और वह कार्य ही तुम्हें शान्ति और ज्ञान भी प्रदान करेगा ऐसे समय पर हमारे मन में किसी प्रकार के कोई विचार उत्पन्न नहीं हो पाते, और जब हम ऐसा करते हैं, तुम्हारे आसपास इससे तुम वर्तमान में आ जाओगे फिर तुम अब कार्य को जल्दी जल्दी बस यूँ ही खत्म नहीं करके उसे पूरे मन से करने का प्रयास करो, जिससे तुम्हारा मन एकाग्र होगा और जब तो करता और कर्म एक हो जाते हैं, और हमारे भीतर की जो शान्ति है वह प्रकट होने लगती है हम उसमें मगन हो जाते हैं, इसे तुम चाहे तो आनंद कह सकते हो, या फिर वर्तमान में जीना कह सकते हो, और यह अवस्था सरल्ता से प्राप्त भी कर सकते हो बस तुम्हें केवल अभ्यास करना होगा बौध भिक्षु समराट से कहते हैं, जो मन मुश्किलों में शान्त रहता है, मुश्किलों से भागता नहीं है, केवल सचेत रहता है, वह मन हर परिशानी को पार कर सकता है तो करता और कर्म एक हो जाते हैं और हमारे भीतर की जो शांती है वह प्रकट होने लगती है हम उसमें मगन हो जाते हैं इसे तुम चाहे तो आनंद कह सकते हो या फिर वर्तमान में जीना कह सकते हो और यह अवस्था सरलता से प्राप्त भी कर सकते हो बस तुम्हें केवल अभ्यास करना होगा बौध भिक्षु समराट से कहते हैं जो मन मुश्किलों में शांत रहता है मुश्किलों से भागता नहीं है केवल सचेत रहता है वह मन हर परिशानी को पार कर सकता है तो करता और कर्म एक हो जाते है और हमारे भीतर की जो शांती है वह प्रकट होने लगती है हम उसमें मगन हो जाते हैं इसे तुम चाहे तो आनंद कह सकते हो या फिर वर्तमान में जीना कह सकते हो और यह अवस्था सरलता से प्राप्त भी कर सकते हो बस तुम्हें केवल अभ्यास करना होगा बौध भिक्षु समराट से कहते हैं हर दुविधा से बाहर निकल सकता है समराट को उन बौध भिक्षु की यह सारी बातें समझ में आ चुकी थी उसने उन बौध भिक्षु को प्रणाम किया और वहां से वापस वह अपने राजमहल लोट आया उसने अपनी सांसों पर ध्यान देना शुरू किया और धीरे-धीरे इस निरंतर अभ्यास के कारण वह अपने हर कारे को ध्यान और मन लगा कर किया करता था जिससे उसे असीम शान्ती मिलती थी और वह छोटे-छोटे कारियों से भी ज्ञान प्राप्त कर लेता था, इसलिए हर दुविधा से बाहर निकल सकता है। समराट को उन बौध भिक्षु की यह सारी बातें समझ में आ चुकी थी। उसने उन बौध भिक्षु को प्रणाम किया और वहां से वापस वह अपने राजमहल लौट आया। उसने अपनी सांसों पर ध्यान देना शुरू किया और धीरे-धीरे इस निरंतर अभ्यास के कारण वह अपने हर कारे को ध्यान और मन लगा कर किया करता था, जिससे उसे असीम शान्ति मिलती थी और वह छोटे-छोटे कारियों से भी ज्यान प्राप्त कर लेता था, इसलिए हर दुविधा से बाहर निकल सकता है। समराट को उन बौध भिक्षु की यह सारी बातें समझ में आ चुकी थी। उसने उन बौध भिक्षु को प्रणाम किया और वहां से वापस वह अपने राजमहल लोटाया। उसने अपनी सांसों पर ध्यान देना शुरू किया। और धीरे धीरे दोस्तों कभी किसी कार्य को बोज मान कर मत कीजिए। क्योंकि यदि आप उसे बोज मानेंगे तो जल्दी जल्दी उसे आप अपने उपर से उतारने का प्रयास करेंगे। अर्थात उसे जल्दी जल्दी खत्म करने का प्रयास करेंगे। लेकिन इस प्रयास के दौरान आप जो भी कार्य करेंगे वह पूरे मन और लगन से नहीं हो पाएगा। और ऐसे में आप उस कारे को जो अंजाम देना चाहते हैं, हो सकता है कि आप उसे अंजाम भी ना दे सके और इसी कारणवश आपके मन में तनाव भी पैदा हो जाता है। हम चिंतित रहने लगते हैं परेशान रहने लगते हैं क्योंकि जो अंजाम हम उस कारे को देना चाहते थे अंजाम हम उस कारे को ना दे सके और हम में से अधिकांच लोग यही गलतियां करते हैं जब उन्हें कोई कारे सौपा जाता है तो वह उस कारे को करने का प्रयास तो करते हैं लेकिन वह चाहते हैं कि वह कारे कितनी जल्दी खत्म हो जाए और वह उस कारे को करते वक्त अपने आप को वहां नहीं रख पाते बलकि उनका मन तो कहीं और ही भटकता रहता है जिससे हमा कोई रास्ता नजर नहीं आता जिससे हमारे मन में तनाव पैदा होने लगता है हम बहुत परेशान रहने लगते हैं दोस्तों कभी किसी कार्य को बोज मानकर मत कीजिए क्यों हम चाहकर भी किसी कार्य को नहीं कर पाते और जो कार्य हमें वर्तमान की ओर ले जा सकता था उस दर भर में सुलझा देंगे. दोस्तों, आज के इस वीडियो से आपने क्या सीखा, वह मुझे आप कमेंट में जरूर बताईए. इसी के साथ में उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो भी जरूर पसंद आई होगी. इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर कीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को भी दबा दीजिएगा चलिए फिर मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें धन्यवाद नमो बुद्धाय दोस्तों आज के इस वीडियो से आपने क्या सीखा वह मुझे आप कमेंट में जरूर बताईए इसी के साथ में उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो भी जरूर पसंद आई होगी इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजेगा और साथ ही चैनल को सबस्क्राइब और घंटी बटन को भी दबा दीजेगा